नमस्कर सातियों, सातियों आपका हमारे चैनल में हर्दिक स्वागत है, recipes tariq को आपका जन्म हुआ है, तो यह वीडियो सिर्फ आपके लिए है, आज हम इस वीडियो में बताएंगे जिस किसी भी इस्तिरी पुरुस का जन्म, किसी भी महा की तेविस तारिक होता है, उसका सुभाव कैसा होता है, उनमें क्या गुण होते हैं, कौन-कौन से रोगों के होने की संभावलाएं होती हैं, साथ ही एक छोटा सा उपाई जिसको कर करके जीवन में सफलताएं प्राप्त कर सकते हैं, यदि अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब ने किया, निवेदन है विरंति ये चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें, ताकि जादाद से जादा लोग वीडियो का लाब ले सकें, साथियों, तेविस तारिक को जन्में हुए लोग, चुकि अंक जोतिस के हिसाब से मोल्यांक पांच के अधिकारी होते हैं, और पांच का संबंद सीधे बुद्ध से होता है, बुद्ध यदि आपका मजबूत है, बलवान है, ये बात निश्रित मान के चने, बिजनेस, ब्यापार, नौकरी, यहां तक क विचार, जो आप सोचेंगे, सब पूरे होते हैं, सर्व मनों कामनाय पूर्ण होती है, यदि आपका बुद्ध प्रबल है, बुद्ध बलवान है, ऐसे जातक बिजनेस माइंडेड होते हैं, ब्यापार करके ज्यादा पैसा कमाते हैं, और अच्छे ब्यापारी बनते हैं, नौकरी करना इनके बसकी बात नहीं होती, क्योंकि यह किसी की बातों को सहन नहीं कर पते हैं, और यह तो आपको मालूम है, नौकरी करने का मतलब सहन सिलता बहुत चाहिए, तो सहन सिलता ना होने की वज़े से, यह हमेशा ब्यापार अपना खड़ा करते हैं, ब्यापार मे उन्नत और तरक्की करते हैं इसमें कोई सब्सक्राइब जरासी बात पर बहुत जल्दी गुसा आजाना यह भी एक सुभाव में हैं लेकिन अच्छी बात यह है कि गुसे का अपने प्रदरसन नहीं करते बलकि अपने आने वाले अच्छे समय का इंतिजार करते हैं और वक्त पर छोड़ देते हैं कि जवाब हम नहीं उपर वाना देगा इन यह हर प्रकार की समस्या कैसी भी हो कितनी भी वड़ी समस्या हो उसका निवाना सहजिता के साथ करते हैं इसलिए कहीं जित्तर जोड़ करना हो आपस में किसी का वाद विवाद हो जगड़े निप्टाना हो तो उसके लिए सबसे उप्योगत तेविस तारिक को जन्मे होए लोग हुआ करते हैं मूल प्रवत्ति चुक्री इनकी व्यापार की है इसलिए बिजनेस ही करना चाहिए नौकरी में इनको हमेशा खत्रा बना रहता है अग एक तो यह इनका सुभाव ही ऐसा होता है कि यह कभी जिसे बहुत से लोग रिश्वद लेते हैं या गलत धंग से पैसा कमाते हैं ऐसा स और नियम सैयम से जीवन में चलने वाले लोग होते हैं एक कार्य को बहुत लंबे समझ तक यह इनमें करने की छमता नहीं होती इसलिए यह जीवन में कई बार अपना व्यापार बदलते रहते हैं धार्मिक शुभाव के होते हैं इश्वर में बहुत आस्था रखते हैं अच्छा हो या बुरा ऐसा मान लेते हैं कि यह सब इश्वर की मर्जी से हो रहा है अब आवगणों की बात करते हैं तो आवगण सिर्फ और सिर्फ एक है यदि बदल लेंगे तो जीवन में बहुत क अच्छा भी करता है तो भी इन्हें यह लगता है कि अब इसका क्या मतलब है क्यों यह मेरे साथ इतना अच्छाई से पेश आ रहा है छोटी-छोटी बातों पर शंका करने का यदि आपका सुभाव है तो उसको बदले और नहीं है तो बहुत अच्छी बात है पर तो आप क का होता है सबसे ज्यादा कि चर्म रोगों का होता है यानि कि तुच्छा संबंदी बीमारिया एक तो यह खत्रा होता है दूसरा बौधिक संतुलन कभी कभी टेंशन की वज़े से भिगर जाया करता है खुजली की शिकायत रहती है और पीलिया जैसे रोग से भी प्राब्ल को फोगी रहते है तो खत्रा बहुत कम रहता है इन सब बातों का चलिए डियुसाय की अगर बात करें तो बेउसाय में यह बाइंकिंग सेक्टर में फाइनस सेक्टर में यहां पर पैसे का लेंदेन होता है मुनीम है खजान्ची है कोशागार उसमें जॉब करके बहुत कीखुटू को और ह은ने उत्पन्द वस्त्यों का व्यूसाय करके बहुत तरक्राइब करते हैं जा मैसे गाय मिलता है कंड़े मिलता है बहुत से लोग बेशते हैं पसुओं से अंडे टो आप अंडे पसुपक्षियों के से विक्रे करके बहुत अच्छा धन जीवन में कमा सकते हैं उस्तक विक्रेता भी यह बन सकते हैं यानि स्टेशनरी का यदि आप बिजनेस करें, तो भी आप जीवन में बहुत सफल होते हैं, सम्पादक किसी पेपर के पत्रकार यह भी हो सकते हैं, और सफ़लता प्राप्त करते हैं, इसमें कोई सन्दे नहीं. प्रेम संबंदों की जहां तक बात करें तो इनका हमेशा एक से नहीं बहुत से लोगों से प्रेम संभन रहता है जो अंदाज है is टाइल है वो सबसे भिन्ह होता है और यही इनकी प्रवलों में ऐसा नहीं बोलेंगे कि ये सफल नहीं होते लेकिन असफलता हैं इनको ज्यादा देखने को मिलती हैं क्योंकि ये निश्ठावान तरीके से सामने वाले जो वादा करते हैं उसको पूरा करने की कोशिस करते हैं लेकिन सामने वाला जो है इनकी भावनाओं को इनके विक्तित्तों को नहीं समझ पाता इसलिए प्रेम संबंद बहुत ही कम सफल होते हैं ऐसा नहीं की सफल नहीं होते बहुत कम सफल होते हैं क्योंकि यह जीवन में हमेशा बिजनेस माइंडेट होते हैं जैसा मैंने शुरू ने बताया और व्यापारिक होने की वज़े से प्रेम संबंध कभी-कभी इनके बिगड़ जाया करते हैं अगर यह दोस्ट आपने हैं तो बढ़ने नहीं है तो फिर बहुत अच्छी बात है सफन है जीवन में जीवन में और अधिक सफनता के लिए चार करेट से उपर का पाचूरत यानि की पन्ना धारन करें भगवान श्री गणेस का पूजन करें पन्ना करंगली में बुद्दुगार के दिन होरा काल यानि की शूरू दैसे लेकि एक गंटे के अंदर के समय में दारन करना है और श्री गणेस का पूजन करना है हरी मौं की डाल अपने सिर्थ से ना गिनते हुए उतार के बैते हुए पानी में छोड़ें इतना अगर करेंगे तो बीजनेस ब्यापार जॉब जो भी आप करते हैं या शिक्षा ग्रहन करते हैं कोई आपका हाथ नहीं पक आपको हमेशा सुखी रखे संपन्य रखे स्वस्तर रखे इसी कामना के साथ अग्ली वीडियो में आप से मुलाकात होगी बात होगी एक चर्चा होगी जोतिस के नवी सेपर आपने वीडियो अंति तक देखा इसलिए बहुत बहुत आभाद बहुत धन्यवाद